हेलो गाइज दिस इस मी अंकुर अपाद्याय वेलकम तो आवर चैनल स्टॉक मार्केट एनलिसिस बात करने वाला हूं आई टी शी शीयर के बारे में मैंने इस पर कल भी शायद वीडियो बनाई थी और मैंने आप से काथा काफी शांदार हो चुका है और बहुत ही बैतरीन खबर आती हुई दिखिए इसमें बाय करके चाना चाहिए आपको और आपकी जो निवेस है पहले से और जोगाई फ्रस् शेयर आजके रहें तीन रुपे ऊपर है 211.75 के लेवल पर ट्रेड कर रहा है इस टाइम 11.46 मिनट हो रहे हैं वोल्यम्स की बात करें तो कमजोरी देखने को मिल रहे हैं अभी तक दोड़ाई गंटे हो गया मार्के ओपन हुए साढ़े 10 मिलियन के वोल्यम्स अभी तक ट्र मुलिजी के शेयर उसको लिस्ट करने की ख़बर ती जो की खुळ चेयर मैं साबने कई ती आई टी सी के चेर मैं जी अभी क्या करना चाहिए आपको इन इस तरों पर काई अपको आपको करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है और आप पेशेंसलिश को कर दो कर यह और ये शेय बहुती शांदा रिटन देता हुए देखेगा आने वाले टाइम में मेरे हिसाब से शेयर की बात करें तो शेयर 211.65 पे ट्रेड कर रहा है आपका जो एक ही सिचेशन में ट्रिगर हो सकता है वह सिचेशन यह है कि अगर यह ऐसा कुछ होता है तो LIC को अपना स्टेक 15% से कम करना होगा और LIC का अभी जो टोटल स्टेक है वह अराउंड 17% का है तो 2% अगर LIC अपना स्टेक बेचती है या फिर जादा बेचती है तो सेलिंग प्रेशर आता हुगा दिखेगा शेयर में जिसके बाद शेयर कहीं न कहीं 198 के लेवल्स तोड़ देगा तो उसके बाद आपकी जो रंड नीतियों नीची हो वो मेरे साब से या तो आप अपनी पोजीशन में बने रहें या फिर शेयर को और एवरेज करें क्योंकि की वो केवल और केवल एक सेलिंग प्रेशर होगा दुबारा से राइस होगा शेयर 110 पसेंट और वही हो सकता है इसका वेल्यू अलोक करें शेयर का शेयर के जो मेरे साब से टार्गेट बनके आते हैं वो 300-300 रुपे तक के लिए आपको वेट करना चीए शेयर बहुत ही जा से थोड़ी दिक्कत है दी उसको डी मर्जर करने के लिए प्लानिंग कर रही है कंपनी साथी साथ आईटी का जो शेयर है उसे अलग से लिस्ट करने की सोच रही है कंपनी तो यह प्रोसेस थोड़ा बहुत तो लेगा बट यह जो प्रोसेस है यह काफी जादा शांदार और अगर स्टॉक के प्राइस से आपको रिटन नहीं भी मिल रहा है तो आपकी 10% तक की डिवीडेंट ही तो पकी है शेयर में 10% की डिवीडेंट ही है तो काफी ज्यादा शांदार स्टॉक है लॉंग टाम के लिए आप अपनी पोजीशन में बने रहें और मेरे साब से फ् तो भी बाइनिशेट करना चाहिए क्योंकि ऐसा भी हो जाता है कभी कभी कि हम रेंज के नीचे के लिए वेट करते रह जाए और शेयर ऊपर ब्रेक करके निकल जाए तो आपको 220 के लेवल्स पर वाच करना है और उसके उपर निकलता है तो बने रही है और स्वरी पसंदेगने को मिल रहा है निफ्टी के तरफ से आज के दिन इसका अल्टाइम हाई भी लगता हूँ अधिका है मार्केट में 488 पे ट्रेड कर दिया निफ्टी सिक्टीन ताउजन 488 पे कैश की लिवल्स की बात कर रहा हूं मैं काफी शांदार मार्केट इस टाइम काम का अधिका है मार्केट में और बात करें FMCG की तो आज कहीं न कहीं लीड करता हूँ अधिका है आपको ओवरल व्यू बहुत पॉजिटिव आईटीशी शेयर पे आप सभी को वीडियो समझ और पसंद दोना ही होगी तो थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो है वा